हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपके साथ हूँ स्टैंडर्ड सिक्स का practice set 39 को लेकर। Question first, draw line L, take any point P on the line using a set square, draw a line perpendicular to line L at point P. Okay, यहाँ पे हमें पहले क्या करनी है, लाइन एल ड्रॉ करनी है। सो यहाँ पे देखो, हम पहले एल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमने लाइन एल ड्रॉ कर ली है। ओके, लाइन एल, इस पे हमें कौन सा पॉइंट लेना है, take any point P, P point लेना है। सपोज मैंने यहाँ पे पॉइंट लिया, इसको मैंने पी लेबल किया। ओके, पी पॉइंट। अभी, अभी इस पे हमें सेट स्क्वायर रखना है, क्योंकि सेट स्क्वायर की हेल्प से हमें क्या करना है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। तो देखो ये कैसे प्लेस करना है, जो दो साइड पे नंबरिंग रहती है, यानी कि ये ट्रायंगल है, ट्रायंगल की दो जो आर्म है नंबर वाली, एक चाहिए पी पॉइंट के अपर साइड में और दूसरी चाहिए लाइन पर। ओके, सो अभी ऐसे प्लेस करने के बाद हमें लाइन ड्रॉ करनी है। ओके, सो यहाँ पे क्या है, ये लाइन ड्रॉ हो गई। सो ये क्या है, ये लाइन परपेंडिकुलर है एल लाइन को। ओके, सपोज मैं इसको लेबल करती हूँ ए। ओके, सो यहाँ पे हमें कैसे लिखना है, line A P perpendicular line L. A P है परपेंडिकुलर है कौन सी लाइन पे, एल लाइन पे। ओके, ऐसे राइट करना है। क्वेश्चन नंबर टू, इसमें हमें पहले क्या करना है, draw a line A B. Question number two, draw a line A B using a compass, draw a line perpendicular to A B at point B. A B line draw करनी है और ए बी लाइन का जो बी पॉइंट है उसी पॉइंट पे हमें क्या निकालना है, परपेंडिकुलर निकालना है with the help of compass. Okay, अभी हम पहले लाइन निकाल लेते हैं। तो देखो इस लाइन पे हमें लाइन ड्रॉ करनी है। सो लाइन से थोड़ा सा ही नीचे क्या चाहिए, इसे स्केल पकड़ना है और ये लाइन बराबर लाइन पे क्या हो जाएगी, ड्रॉ हो जाएगी। ओके, देखो ये लाइन ड्रॉ हो गई। अभी इस लाइन पे हमें ये ए बी लाइन है, सो यहाँ पे मैंने ए पॉइंट दिया और यहाँ पे मैं बी देती हूँ। ओके, ये कौन सी लाइन है, लाइन ए बी। ओके, अभी हमें बी पॉइंट पे ही क्या निकालना है, परपेंडिकुलर निकालना है। सो आप पहले हमें क्या करनी होगी, पेंसिल कंपास में यहाँ पे फिक्स करनी है। सो फिक्स करते टाइम ये दोनों टिप जो है क्या चाहिए, सेम सेम चाहिए। ओके, सो देखो ये दोनों टिप है क्लोज लेना है, सेम सेम डिस्टेंस पे देख, देखना है सेम है या नहीं। अगर ये सेम है तो ये स्क्रू क्या कर देना है, फिक्स कर देना है। ओके, ये फिक्स हो गई। अभी, अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा डिस्टेंस लेंगे इसमें। ओके, तो अगर ये लाइन से ज़्यादा ऊपर परपेंडिकुलर चाहिए तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टेंस हो, कम डिस्टेंस पे चाहिए लाइन से तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा डिस्टेंस लेंगे। तो मैं यहाँ इतना डिस्टेंस ले लेती हूँ और ये कंपास का टिप जो है बी पॉइंट पे रखती हूँ। बी पॉइंट पे रखने के बाद बी पॉइंट के दोनों साइड में लाइन पर हमें क्या करना है, आर्क ड्रॉ करना है। सो देखो लाइन पर मैंने बी पॉइंट के दोनों साइड में आर्क ड्रॉ किया है। अभी इस आर्क को भी मैं लेबल कर लेती हूँ। ये सी आर्क है और ये डी, यानी कि ये पॉइंट क्या कौन सा है, ये डी पॉइंट और ये सी पॉइंट। ओके, अभी, अभी ये जो डिस्टेंस है सी और डी के बीच में, इतनी जो लाइन है सी और डी के बीच सी डी लाइन है, इस सी डी लाइन पे हम क्या कर दे, कर लेंगे, हा, हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस लेंगे कंपास में। ओके, यह बी तक हाफ होता है, मैंने क्या लिया है, हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस लिया है कंपास में। यह डिस्टेंस लेने के बाद ये कंपास का टिप सी पॉइंट पे रखना है और ऊपर की साइड में क्या करना है, आर्क ड्रॉ करना है। ओके, ये डी पॉइंट पे रख देती हूँ और ऊपर की साइड में आर्क ड्रॉ कर लेती हूँ। ये आर्क जहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है वो पॉइंट और बी पॉइंट हमें क्या कर लेना है, ज्वाइन कर लेना है। ये ई पॉइंट है। ओके, इंटरसेक्टिंग पॉइंट कौन सा है, ई पॉइंट। सो ये हो गया हमारा परपेंडिकुलर बी पॉइंट पे। ओके, सो यहाँ पे हम कैसे लिखेंगे, line, lines E B, okay, line E B perpendicular line A B. A B line पे बी पॉइंट पे हमने परपेंडिकुलर निकाला, सो हम क्या लिखेंगे, लाइन ई बी, ये लाइन इस लाइन पे परपेंडिकुलर है, so line E B perpendicular line A B. Okay, question number 3, draw line C D, take any point M on the line using a protractor, draw a line perpendicular to line C D at point M. C D line पे हमें यम पॉइंट लेना है और यम पॉइंट पर हमें क्या दिखाना है, परपेंडिकुलर दिखाना है with the help of protractor. मैं पहले लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ। ओके, देखो ये लाइन ड्रॉ कर ली है, ये है लाइन सी डी। ओके, सी और ये डी। अभी इस लाइन पर हमें यम पॉइंट लेना है। यहाँ पे मैंने यम पॉइंट ले लिया। ओके, अभी प्रोटेक्टर की हेल्प से हमें परपेंडिकुलर दिखाना है। कैसे दिखाओगे? ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है नीचे वाली यहाँ पे दिख रही है, ये परफेक्टली इस लाइन पे मैच होनी चाहिए। और ये यम पॉइंट है यहाँ पे, ये पॉइंट है ना 90 डिग्री की लाइन और ये हॉरिजॉन्टल लाइन जहाँ पे मीट हो रही है, ये एग्जैक्टली इस पॉइंट पे मैच होनी चाहिए। ओके, दिख रही सबको, मैच हो रही है। सो मैच होने के बाद ये 90 डिग्री के ऊपर की जो लाइन है उसके बाहर के साइड में यहाँ पे हमें पॉइंट दे देना है। सो यहाँ पे मैंने पॉइंट दे दिया है, दिख रहा है सबको? ओके, पॉइंट देने के बाद प्रोटेक्टर हटा लेना है और ऊपर का पॉइंट यम पॉइंट क्या लेना है, ज्वाइन कर लेना है with the help of line. Okay okay, so ये सी डी ये यम, अभी इसको भी कुछ लेबल कर लेती हूँ। सपोज ए, अभी ये हो गया परपेंडिकुलर। सो हम लिखना कैसे है, line A M perpendicular line C D. Okay, I hope you like my video. If you like my video, subscribe my channel and share to your friends. Okay, bye. We will meet in next.